नमस्कार दोस्तों, fitter गुरुजी में आपका स्वागत है। हमारे बैच शून्य से शिखर तक में आज हम फिटर थ्योरी के पार्ट 17 में रिमर से संबंधित महत्वपूर्ण 25 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें। स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, एडजस्टेबल रिमर के ब्लेडों को खाली स्थान तक एडजस्ट किया जा सकता है। जो रिमर होते हैं उसका प्रकार है एक एडजस्टेबल रिमर। तो जो एडजस्टेबल रिमर होता है उसके ब्लेडों को हम कितने एम mm तक समायोजित कर सकते हैं? अधिकतम तीन एम एम, अधिकतम पाँच एम एम, अधिकतम दस एम एम, अधिकतम आठ एम एम। तो एडजस्टेबल रिमर को हम अधिकतम तीन एम एम तक छोटा या बड़ा कर सकते हैं। ए ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, अधिकतम तीन एम एम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, विभिन्न विभिन्न व्यास के ड्रिल होलों की रिमिंग के लिए प्रयोग किया जाता है। अलग अलग व्यास के हमारे पास ड्रिल किए हुए होल हैं, अगर हमें उनकी रिमिंग करनी है तो हम कौन सा रिमर प्रयोग करेंगे? ऑप्शन हमारे पास taper reamer, taper pin reamer, solid reamer, adjustable reamer. तो अगर अलग अलग व्यास के ड्रिल होल हों तो वहाँ पर हम एडजस्टेबल रिमर का प्रयोग करते हैं। डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, एडजस्टेबल रिमर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, रोज रिमर निम्न में से कौन सा होल बनाता है? रिमर का एक प्रकार है रोज रिमर, तो वह कौन सा होल बनाता है? Finish hole, counter hole, rough hole, taper hole. तो जो रोज रिमर होता है ये हमारा रफ होल बनाता है। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, rough hole. Okay, next question हमारा, रिमिंग के लिए ड्रिल होल का साइज ज्ञात करने का सूत्र है। जब हम रिमिंग करते हैं तो उससे पहले ड्रिल होल करते हैं, तो उस ड्रिल होल का साइज कितना होना चाहिए उसके लिए एक सूत्र है, तो वह कौन सा सूत्र है रिमिंग के लिए ड्रिल होल का साइज का सूत्र है? ऑप्शन हमारे पास reamer size plus over size minus under size, reamer size minus under size plus over size, C है reamer size minus over size minus under size, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो रिमिंग के लिए ड्रिल होल का साइज ज्ञात करते हैं उसका सूत्र होता है reamer size minus under size plus over size. Reamer का साइज कह लेंगे, माना हमने रिमर का साइज हमारा 10 एम एम है, माइनस अंडर साइज रिमर के साइज के ऊपर होता है, जैसे 0.2 कर लिया हमने, plus over size. Over size हमेशा फिक्स रहता है 0.05 एम एम। ओके, तो ये हमारा बन जाएगा 10 माइनस 0.25, आंसर हो जाएगा हमारा नाइन पॉइंट सेवन फाइव। जो हमारा ड्रिल का होल होगा वो होगा nine point seven five M M, जिसमें रिमर साइज के साथ अंडर साइज आता है, ओवर साइज हमेशा फिक्स होता है zero point zero five M M. Okay, next question हमारा, एडजस्टेबल रिमर की बॉडी बनी होती है। जो एडजस्टेबल रिमर होते हैं उनकी बॉडी किस चीज़ की बनी होती है? माइल्ड स्टील की, टूल स्टील की, कार्बन स्टील की, रोट आयरन की। तो एडजस्टेबल रिमर की बॉडी हमेशा माइल्ड स्टील की बनी होती है। ए ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, माइल्ड स्टील। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, हैंड रिमर को घुमाने के लिए निम्न में से किस साधन का प्रयोग किया जाता है? जो हैंड रिमर होते हैं, रिमर दो प्रकार के होते हैं, हैंड रिमर वह है मशीन रिमर। तो जो हैंड रिमर होते हैं उनको घुमाने के लिए हम किस साधन का प्रयोग करते हैं? रिमर हैंडल का, टेप रिंच का, रिंग स्पिनर का, ड्रिल चक का। तो जो हैंड रिमर होते हैं उनको घुमाने के लिए हम टेप रिंच का प्रयोग करते हैं। बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, टेप रिंच। इसके अलावा जो मशीन रिमर होते हैं वो मशीन के द्वारा पकड़े जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, असमान संख्या के दांतों वाले रिमर का साइज किसके द्वारा चेक किया जाता है? जो असमान संख्या है जिस रिमर के दांतों को, उसका हमें साइज चेक करना है तो हम किसके द्वारा करेंगे? आउटसाइड माइक्रोमीटर के द्वारा, फ्लेंज माइक्रोमीटर के द्वारा, फ्लोटिंग माइक्रोमीटर के द्वारा, ट्यूब माइक्रोमीटर के द्वारा। तो असमान संख्या के दांतों वाले रिमर का साइज हम फ्लोटिंग माइक्रोमीटर के द्वारा चेक करते हैं। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, फ्लोटिंग माइक्रोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, रिमर का स्पेसिफिकेशन निम्न में से किस प्रकार किया जाता है? जो रिमर होते हैं उसका स्पेसिफिकेशन करना हमें, तो हम किस प्रकार करेंगे? फ्लूट्स का प्रकार कि फ्लूट्स कौन से उसमें स्ट्रेट है वेवल है, सेंक का प्रकार, रिमर का साइज, उपरोक्त सभी। तो एक रिमर का स्पेसिफिकेशन करने के लिए फ्लूट्स का प्रकार, सेंक का प्रकार और रिमर का साइज, ये तीनों ही मायने रखते हैं। तो हमारा आंसर हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मशीन रिमर के द्वारा होल की रिमिंग करने के लिए कटिंग स्पीड व फीड का चयन करने का निम्नलिखित में से कौन सा साधन नहीं है? एक मशीन रिमर है उससे हमें होल की रिमिंग करनी है, तो कटिंग स्पीड वह फीड का चयन निम्नलिखित में से किस साधन के ऊपर नहीं होगा? आरआरबी मुंबई में पूछा हुआ क्वेश्चन है। जॉब का मटेरियल, रिमर का मटेरियल, रिमर का व्यास, फिक्सचर की सुदृढ़ता। तो जो रिमर होता है उसकी होल की रिमिंग करते समय कटिंग स्पीड व फीड फिक्सचर की सुदृढ़ता के ऊपर निर्भर नहीं करती। डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, फिक्सचर की सुदृढ़ता। रिमर का मटेरियल भी मायने रखता है, जॉब का मटेरियल भी मायने रखता है तथा रिमर का साइज भी हमारे लिए मायने रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, होल को फिनिश करने और थोड़ा सा बड़ा करने के कटिंग टूल को कहते हैं। कोई होल है उसको थोड़ा बड़ा करना है तथा फिनिश करना है तो उस कटिंग टूल को हम क्या कहेंगे? ड्रिल कहेंगे, टेप, डाई, रिमर। तो उसको हम रिमर कहेंगे। डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित रिमर में से विशेषता कौन सा रिमर ऐसे होल के लिए उपयुक्त होता है जिसमें की वे ग्रूव बना होता है? रिमर का हमें प्रकार बताना है कि वह कौन सा रिमर है जिसका प्रयोग की वे ग्रूव की फिनिशिंग के लिए किया जाता है। इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री 2013 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। Straight fluted reamer, helical fluted reamer, taper reamer, pilot reamer. तो की वे की फिनिशिंग के लिए हम हेलिकल फ्लूटेड रिमर का प्रयोग करते हैं। बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा। एक मिनट, की वे के लिए हमारा हो जाएगा helical fluted reamer. Okay, B option. Next question हमारा, रिमर के दांतों और उनकी स्पेसिंग को इस प्रकार डिजाइन किया जाता है कि वे सुराखों को अधिक परिशुद्धता से अच्छी सरफेस फिनिश दे सकें। जो रिमर के दांत होते हैं उनको इस तरह से स्पेसिंग किया जाता है कि वह अच्छी फिनिशिंग दे सके सुराख में। तो दांतों की संख्या और उनकी स्पेसिंग के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? चार कथन दिए हुए हैं दांतों की स्पेसिंग के बारे में तथा दांतों की संख्या के बारे में, तो कौन सा कथन सही है हमें वो बताना है। दांतों की असम संख्या और असम स्पेसिंग, दांतों की असम संख्या और सम स्पेसिंग, दांतों की सम संख्या तथा असम स्पेसिंग, दांतों की सम संख्या और सम स्पेसिंग। तो फिनिशिंग के लिए हमेशा दांतों की सम संख्या और असम स्पेसिंग होगी। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, दांतों की सम संख्या तथा असम स्पेसिंग। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री 2012 में पूछा हुआ है, वेरी मोस्ट क्वेश्चन है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, फीड की दर किस पर निर्भर करती है? जो फीड होती है उसकी दर किस पर निर्भर करती है? आवश्यक फिनिश पर, ड्रिल की धातु पर, ड्रिल की जाने वाली धातु पर, उपरोक्त सभी। तो फीड की दर फिनिशिंग के ऊपर भी निर्भर करेगी, टूल की धातु के ऊपर भी निर्भर करेगी तथा जॉब की धातु के ऊपर भी निर्भर करेगी। उपरोक्त सभी हो जाएगा हमारा, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, ट्रिपनिंग खाली स्थान का प्रचालन है। जो ट्रिपनिंग ऑपरेशन है वो किसका प्रचालन है? ISRO में पूछा हुआ है। सीट धातु में छिद्र बनाना, खराद मशीन में टेपर बनाना, आयत पॉकेट बनाना, उपरोक्त कोई नहीं। तो ट्रिपनिंग एक ऑपरेशन है, वह पतली सीटों में बड़े छेद करने का ऑपरेशन है। ट्रिपनिंग क्या है कि कोई भी पतली सीट है उसके अंदर हमें बड़े व्यास के छेद करने, उसे हम ट्रिपनिंग कहते हैं। तो ए ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, सीट धातु में छिद्र बनाना। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, काउंटर बोरिंग की जाती है। जो काउंटर बोरिंग ऑपरेशन है वो कहाँ पर किया जाता है? होल के सिरों के पर साफ करने के लिए, होल को परिशुद्ध साइज में बड़ा करने के लिए, कार्ड होल को फिनिश करने के लिए, सॉकेट हेड स्क्रू को स्थान देने के लिए। तो जो काउंटर बोरिंग की जाती है वो सॉकेट हेड स्क्रू को स्थान देने के लिए की जाती है। डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, सॉकेट हेड स्क्रू को स्थान देने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, सॉकेट हेड स्क्रू के हेड को स्थान देने के लिए पहले से बने सुराख के सिरों को बड़ा करने वाले प्रोसेस को कहते हैं। सॉकेट हेड स्क्रू है एक, उसके हेड को स्थान देना है हमें, तो जो ड्रिल होल बना है उसके सिरों को बड़ा करने का जो ऑपरेशन है उसे क्या कहते हैं? Support facing, boring, counter boring, counter sinking. तो सॉकेट हेड स्क्रू को स्थान देने के लिए जो ऑपरेशन किया जाता है उसे हम कहते हैं काउंटर बोरिंग। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, काउंटर बोरिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहले से बने सुराख के सिरों की वेवलिंग करने वाले प्रोसेस को कहते हैं। आरआरबी इलाहाबाद में पूछा हुआ क्वेश्चन है कि कोई पहले से ड्रिल होल बना हुआ है उसके सिरों की हमें वेवलिंग करनी है, तो उसे क्या कहेंगे? Spot facing, boring, counter boring, counter sinking. तो सिरों की वेवलिंग कहना काउंटर सिंकिंग कहलाता है हमारा। जिस प्रकार ये कोई ड्रिल होल है तथा इसके सिरों को हम इस प्रकार वेबल कर दें, ओके, तो ये हमारा काउंटर सिंकिंग ऑपरेशन कहलाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वेदनी में खाली स्थान के लिए नाली दी जाती है। एक ड्रिल होती है वेदनी, उसके अंदर नालियाँ क्यों दी जाती हैं, फ्लूइड्स क्यों दिए जाते हैं? टूल को निर्देशित देने के लिए, चिपों को हटाने के लिए, टूल को पकड़ने के लिए, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो एक वेदनी के अंदर जो नाली दी जाती है वो चिपों को हटाने के लिए दी जाती है। बी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, चिपों को हटाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, 10 मिलीमीटर परिछिद्रक द्वारा मर्द इस्पात पर एक छिद्र रिम किया जाना है। छिद्र वर्धन से पहले छिद्र प्रवेधन के लिए प्रवेधन का व्यास कितना होगा? ओके, जिसमें अवमाप है हमारा 0.2 मिलीमीटर एवं अधिमाप है 0.05 मिलीमीटर। तो इससे पहले भी ये क्वेश्चन आया था, इसका सूत्र पूछा था कि एक ड्रिल होल करना हमें 10 एम एम का और वो रिमिंग के साथ है 10 एम एम, तो हमें जो ड्रिल होल करेंगे, छिद्र वर्धन करेंगे, छिद्र प्रवर्धन से पहले, रिमिंग से पहले जो ड्रिल छिद्र किया जाता है उसका हमें साइज बताना है, जिसमें अवमाप हमारी 0.02 मिलीमीटर है तथा अधिमाप 0.05 मिलीमीटर है। तो इसके लिए सूत्र हो जाएगा reamer size, reamer size minus under size plus over size. इससे पहले भी सूत्र, रिमर का साइज हमारा 10 माइनस अंडर साइज है 0.2 M M plus over size है 0.05 एम एम जो हमेशा फिक्स रहता है। तो माइनस कर लेंगे हम 0.25 हो जाएगा ये, तो 9.75 हमारा राइट आंसर हो जाएगा 9.75 जो सी ऑप्शन में है। वेरी मोस्ट क्वेश्चन है भाई, ISRO टेक्नीशियन बी में पूछा हुआ है 2019 के अंदर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, रिमर में प्रदान किए गए भाग पायलट का क्या कार्य होता है? जो रिमर होता है उसमें पायलट भाग होता है, उसका क्या कार्य होता है ये बताना मैं। संकेंद्रित छिद्र की फिनिशिंग करना, चिप्स निकालना, टेप रिंच में पकड़ कर रखना, मशीन की दूरी स्पिंडल में पकड़ कर रखना। तो जो पायलट भाग है उसका कार्य होता है संकेंद्रित छिद्र की फिनिशिंग करना। ए ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, संकेंद्रित छिद्र की फिनिशिंग करना। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, किसी छिद्र को बड़ा करने तथा पूर्ण करने की प्रक्रिया को कहते हैं। कोई छिद्र है उसे बड़ा करना है तथा पूर्ण करना है तो वह क्रिया क्या कहलाएगी? Counter boring, counter sinking, reaming, support facing. तो कोई भी छिद्र को बड़ा करना तथा पूर्ण करने की प्रक्रिया हमारी रिमिंग कहलाती है। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, रिमिंग। ओके, इस प्रकार हमारे 25 क्वेश्चन पूरे होते हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कर दीजिए तथा साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।